तो फाइनली दोस्तों होंडा की एलिवेट को इंडिया में लॉन्च कर दिया गया है। आज के इस वीडियो में दोस्तों यहाँ पर हम कंपेयर करेंगे होंडा की एलिवेट के सबसे बेस वेरिएंट को मारुति सुजुकी की Grand Vitara के Sigma बेस वेरिएंट के साथ में। इन दोनों ही गाड़ियों में से किसी एक गाड़ी का बेस वेरिएंट दोस्तों अगर आप खरीदने के बारे में सोच रहे हैं और कंफ्यूज हैं कि कौन सी गाड़ी का बेस वेरिएंट यहाँ पर खरीदा जाए, तो इस वीडियो में दोस्तों हम आपका कंफ्यूजन क्लियर करने वाले हैं। दोनों ही गाड़ियों का बेस वेरिएंट दोस्तों यहाँ पर हम डिटेल में कंपेयर करके आपको बताने वाले हैं कौन सी गाड़ी का बेस वेरिएंट खरीदना यहाँ पर आपके लिए ज्यादा बेहतर हो सकता है। तो चलिए दोस्तों फिर हम इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं और सबसे पहले यहाँ पर हम शुरुआत करेंगे इन दोनों ही गाड़ियों के बेस वेरिएंट की प्राइस के साथ में। तो दोनों ही गाड़ियों के बेस वेरिएंट की प्राइस दोस्तों यहाँ पर आपके सामने है। प्राइस दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं होंडा की एलिवेट का एसवी बेस मॉडल यहाँ पर आपको दस लाख निन्यानवे हजार रुपए की, मतलब कि ग्यारह लाख रुपए की दिल्ली एक्स प्राइस पर मिल जाता है। वहीं मारुति सुजुकी Grand Vitara का सिग्मा वेरिएंट यहाँ पर आपको दस लाख सत्तर हजार रुपए की एक्स शोरूम प्राइस पर मिल जाता है। लगभग तीस हजार रुपए का डिफरेंस यहाँ पर आपको दोनों ही गाड़ियों के बेस वेरिएंट की प्राइस में देखने को मिलेगा। जो एसवी वेरिएंट यहाँ पर आपको मिलता है वो लगभग तीस हजार रुपए महंगा मिलता है सुजुकी की Grand Vitara Sigma के बेस वेरिएंट से। तो तीस हजार का डिफरेंस दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये तो कंपेयर होगी दोस्तों इन दोनों गाड़ी की प्राइस। अब हम आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं इन दोनों गाड़ियों में आने वाली डायमेंशन को। दोनों ही गाड़ियों की डायमेंशन दोस्तों यहाँ पर स्क्रीन पर आपके सामने है। लंबाई की सबसे पहले अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको सुजुकी की Grand Vitara ज्यादा लंबी मिलती है थर्टी थ्री एम एम, जो कि ज्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं है। चौड़ाई की अगर बात करें तो पांच एम एम की चौड़ाई भी यहाँ पर आपको Grand Vitara में ज्यादा मिलती है, यह भी ज्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं है। ऊंचाई की अगर हम बात करें तो होंडा की एलिवेट यहाँ पर आपको पांच एम एम ज्यादा ऊंची मिलती है, यह भी ज्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं है। व्हील बेस की दोस्तों अगर हम बात करें तो पचास एम एम का व्हील बेस यहाँ पर आपको होंडा की एलिवेट में ज्यादा मिल जाता है Grand Vitara से। यहाँ पर आपको डेफिनेटली थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिलेगा। बूट स्पेस की अगर हम बात करें तो 85 लीटर का बूट स्पेस भी आपको एलिवेट में ज्यादा दिया गया है, यहाँ पर भी आपको थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिलेगा। और ये डिफरेंस दोस्तों थोड़ा सा मैटर भी करता है क्योंकि यहाँ पर आपको बूट स्पेस डेफिनेटली थोड़ा सा ज्यादा मिल जाता है एलिवेट में। ग्राउंड क्लियरेंस की अगर हम बात करें तो दस एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस होंडा की एलिवेट में ज्यादा मिलता है। लगभग दोनों ही गाड़ी में ग्राउंड क्लियरेंस बराबर ही दिया गया है। वहीं अगर बात की जाए इन दोनों गाड़ी में दोस्तों आने वाले टायर साइज के बारे में तो आर सिक्सटीन इंच के व्हील्स यहाँ पर आपको मिलते हैं होंडा की एलिवेट के बेस मॉडल में, जबकि आर सेवनटीन इंच के व्हील्स यहाँ पर आपको मिलते हैं Grand Vitara के सिग्मा मॉडल में। तो Grand Vitara में दोस्तों यहाँ पर आपको एक इंच बड़ा टायर साइज देखने को मिल जाता है। तो ये तो कंपेयर दोस्तों इन दोनों गाड़ी की डायमेंशन। अब हम आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं एक बार इन दोनों गाड़ी में आने वाले इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो दोनों ही गाड़ियों के इंजन स्पेसिफिकेशन दोस्तों यहाँ पर आपके सामने है। 1.5 लीटर का आईवी टेक पेट्रोल इंजन यहाँ पर आपको होंडा की एलिवेट में दिया गया है, जो कि आपको होंडा की सिटी में भी प्रोवाइड किया जाता है। वहीं दोस्तों आपको 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन Grand Vitara के अंदर भी देखने को मिल जाता है, जो कि मारुति सुजुकी की सियाज में भी देखने को मिलता है। Grand Vitara में दोस्तों यहाँ पर आपको माइल्ड हाइब्रिड टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाएगी, जिससे कि इस गाड़ी के अंदर माइलेज थोड़ा सा बेहतर देखने को मिलेगा। एक सौ उन्नीस बीएचपी की पावर यहाँ पर आपको होंडा की एलिवेट में मिलती है। एक सौ दो बीएचपी की पावर यहाँ पर आपको Grand Vitara में मिलती है। लगभग सत्रह बीएचपी की पावर यहाँ पर आपको होंडा की एलिवेट में ज्यादा देखने को मिलेगी। टॉर्क की अगर हम बात करें तो एक सौ पैंतालीस एन एम का टॉर्क यहाँ पर आपको होंडा की एलिवेट में मिलता है और वन थर्टी सिक्स एन एम का टॉर्क यहाँ पर आपको Grand Vitara में मिल जाता है। लगभग नाइन एन एम का टॉर्क भी यहाँ पर आपको होंडा की एलिवेट में ही ज़्यादा देखने को मिल जाता है। माइलेज की दोस्तों अगर यहाँ पर हम बात करें तो 15.31 केएमपीएल का माइलेज होंडा की एलिवेट में क्लेम किया जाता है, जबकि 21.11 केएमपीएल का माइलेज मारुति की Grand VITARA में ज़्यादा देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर आपको थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। पेट्रोल इंजन यहाँ पर आपको सेम मिलते हैं पंद्रह सौ सीसी का, लेकिन यहाँ पर आपको माइल्ड हाइब्रिड टेक्नोलॉजी मिलती है, जिसकी वजह से यहाँ पर आपको Grand VITARA में माइलेज थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिलता है। तो ये तो बात होगी दोस्तों इन दोनों गाड़ियों की सभी बेसिक इन्फॉर्मेशन के बारे में। हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे इन दोनों गाड़ियों के एक्सटीरियर और इंटीरियर डिजाइन के बारे में, बाहर से और अंदर से दोनों ही गाड़ियों का बेस मॉडल आपको कैसा देखने को मिल जाता है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करें Honda Elevate के SV बेस मॉडल की एक्सटीरियर प्रोफाइल के बारे में, तो Honda Elevate के बेस मॉडल की फ्रंट प्रोफाइल दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं। LED day time running lights यहाँ पर आपको बेस वेरिएंट से ही दिए गए हैं। एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प यहाँ पर आपको मिल जाएंगे फ्रंट में, जिनका थ्रो यहाँ पर आपको काफी बेहतर देखने को मिलेगा। एलईडी टेल लाइट्स यहाँ पर आपको रियर प्रोफाइल में देखने को मिल जाएंगी। फ्रंट ग्रिल में दोस्तों यहाँ पर आपको क्रोम की फिनिश देखने को मिलेगी। ब्लैक कलर की फ्रंट ग्रिल यहाँ पर आपको दी गई है। काफी ब्रॉड ग्रिल यहाँ पर आपको मिल जाती है होंडा की Elevate एसयूवी में। आर सिक्सटीन इंच के व्हील्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। साइड प्रोफाइल में कोई भी व्हील कवर दोस्तों यहाँ पर आपको कंपनी से देखने को नहीं मिलते हैं। शार्क फिन एंटीना में देखने को मिल जाएगा। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर करिए, जिससे कि हम इसी तरह के और वीडियोस आपके लिए लेकर आए। वहीं अगर इस गाड़ी का डोर हैंडल की बात करें तो बॉडी कलर में यहाँ पर आपको दिए गए डोर हैंडल। ओआरवीएम भी यहाँ पर आपको बॉडी कलर में ही देखने को मिल जाता है। टर्न इंडिकेटर भी दोस्तों यहाँ पर आपको ओआरवीएम का अंदर ही दिए गए हैं, फेंडर के ऊपर यहाँ पर आपको नहीं मिलता है। तो एक्सटीरियर प्रोफाइल में दोस्तों यहाँ पर आपको सभी बेसिक चीजें मिल जाती हैं। इंटीरियर की अगर हम बात करें तो बीच और ब्लैक कलर का डुअल टोन इंटीरियर यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा Elevate के बेस मॉडल का। कोई भी म्यूजिक सिस्टम दोस्तों यहाँ पर आपको कंपनी से प्रोवाइड नहीं किया गया बेस मॉडल में। वहीं अगर हम बात करें मारुति सुजुकी Grand VITARA के सिग्मा मॉडल बेस मॉडल के एक्सटीरियर प्रोफाइल के बारे में, तो यहाँ पर भी आपको क्रोम की फिनिश मिलेगी। फ्रंट ग्रिल में ब्लैक कलर की ग्रिल यहाँ पर भी आपको दी गई है। हेलोजन प्रोजेक्टर हेडलाइट्स दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी Grand VITARA के सिग्मा मॉडल में, जबकि आपको Elevate के बेस मॉडल में एलईडी प्रोजेक्टर हेडलाइट्स मिल रही थी। LED day time running lights यहाँ पर भी आपको दी गई हैं। आर सेवनटीन इंच के व्हील्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। बेस वेरिएंट के अंदर एक इंच बड़ा व्हील्स दोस्तों यहाँ पर आपको दिया गया है। कोई भी व्हील कवर यहाँ पर भी आपको नहीं मिलता है। बॉडी कलर के डोर हैंडल दिए गए हैं, बॉडी कलर में ही ओआरवीएम मिलते हैं। रूफ रेल्स दोस्तों यहाँ पर आपको मिसिंग देखने को मिलेगी, लेकिन यहाँ पर आपको शार्क फिन एंटीना दिया गया है। रियर प्रोफाइल में दोस्तों यहाँ पर आपको एलईडी टेल लाइट्स भी मिल जाती है। तो दोनों ही गाड़ियों में फीचर्स यहाँ पर आपको लगभग बराबर ही देखने को मिल जाएंगे एक्सटीरियर के अंदर। इंटीरियर की दोस्तों अगर हम बात करें तो डुअल टोन का इंटीरियर यहाँ पर भी आपको दिया गया है। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी यहाँ पर आपको मिल जाता है। Elevate में भी दोस्तों आपको दिया गया था। म्यूजिक सिस्टम दोस्तों यहाँ पर भी अवेलेबल नहीं है, Elevate में भी अवेलेबल नहीं है। तो इंटीरियर के मामले में दोस्तों दोनों ही गाड़ियां लगभग बराबर ही रही हैं। बात करते हैं दोस्तों इन दोनों गाड़ियों में आने वाले सभी फीचर्स के बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे दोनों ही गाड़ियों में आने वाले सभी कॉमन समान फीचर्स के बारे में, जो कि आपको दोनों ही गाड़ियों के बेस मॉडल में प्रोवाइड किए गए हैं। बात करें कॉमन सेफ्टी फीचर्स की तो डुअल फ्रंट एयरबैग यहाँ पर आपको दोनों ही गाड़ियों में देखने को मिल जाते हैं। इतने पैसे खर्च करने के बाद भी दोस्तों यहाँ पर आपको डुअल फ्रंट एयरबैग ही प्रोवाइड किए गए हैं दोनों ही गाड़ियों के अंदर, जबकि आपको Hyundai की Exter के अंदर बेस वेरिएंट से ही सिक्स एयरबैग मिल रहे हैं। एबीएस विद ईबीडी का फीचर यहाँ पर आपको मिल जाएगा। रिवर्स पार्किंग सेंसर का फीचर दिया गया है। हाई स्पीड अलर्ट और सीट बेल्ट रिमाइंडर का फीचर दिया गया है। ईएसपी इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम का फीचर मिल जाता है। हिल होल्ड कंट्रोल का फीचर मिल जाता है। सेंट्रल लॉकिंग यहाँ पर आपको मिल जाएगी। स्पीड सेंसिंग ऑटो ऑटो का फीचर मिल जाएगा। रियर डिफॉगर यहाँ पर आपको मिल जाएगा दोनों गाड़ी में और ब्रेक असिस्ट का फीचर भी मिल जाएगा सेफ्टी के लिए। तो ये सभी सेफ्टी फीचर्स दोस्तों यहाँ पर आपको दोनों ही गाड़ियों में बिल्कुल कॉमन बिल्कुल बराबर देखने को मिलेंगे। बात करें दोनों गाड़ियों में आने वाले बिल्कुल कॉमन कंफर्ट फीचर के बारे में तो ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी यहाँ पर आपको दोनों गाड़ियों में देखने को मिल जाएगा। रियर एसी वेंट्स का फीचर भी यहाँ पर आपको दोनों गाड़ियों में दिया गया है। Engine push button start stop का फीचर भी यहाँ पर आपको दोनों गाड़ियों में मिल जाता है। टिल्ट और टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा स्टीयरिंग व्हील के अंदर दोनों ही गाड़ियों में। फ्रंट में यहाँ पर आपको पावर आउटलेट मिल जाएगा मोबाइल चार्ज करने के लिए। फ्रंट एंड रियर सीट के एडजस्टेबल हेडरेस्ट यहाँ पर आपको दोनों गाड़ी में दिए गए हैं। हाइट एडजस्टेबल ड्राइवर सीट का फीचर यहाँ पर आपको दोनों गाड़ी में मिल जाएगा। वन लीटर बोतल होल्डर का फीचर यहाँ पर आपको सभी दरवाजों में देखने को मिल जाएगा। ड्राइवर आर्मरेस्ट यहाँ पर आपको दोनों गाड़ी के बेस मॉडल में दिया गया है। Front and rear power windows यहाँ पर आपको दोनों गाड़ी के बेस मॉडल में मिल जाती है। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ओआरवीएम का फीचर भी मिल जाएगा। Sixty forty split rear seat का फीचर भी मिल जाएगा दोनों ही गाड़ी के बेस मॉडल में। तो ये सभी दोस्तों वो कॉमन फीचर्स हैं जो कि आपको इन दोनों गाड़ी के बेस मॉडल में देखने को मिलते हैं। बात करते हैं कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स के बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे होंडा की Elevate SUV के अंदर आपको कौन से एक्स्ट्रा फीचर मिलते हैं जो कि आपको Grand VITARA के सिग्मा मॉडल में नहीं मिलते हैं। अगर दोस्तों आप Honda Elevate का SV बेस मॉडल खरीदते हैं तो यहाँ पर आपको ट्रैक्शन कंट्रोल का फीचर मिलेगा सेफ्टी के लिए। एलईडी प्रोजेक्टर हेडलाइट्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। रियर में भी यहाँ पर आपको पावर आउटलेट प्रोवाइड किया गया है। वहीं अगर हम बात करें Grand VITARA के सिग्मा मॉडल में आने वाले एक्स्ट्रा फीचर के बारे में तो यहाँ पर आपको वेनिटी मिरर मिल जाएगा ड्राइवर और को ड्राइवर सनवाइजर के ऊपर। रियर आर्मरेस्ट यहाँ पर आपको मिल जाता है कप होल्डर के साथ में, सन ग्लास होल्डर यहाँ पर आपको मिल जाएगा, स्टीयरिंग माउंटेड ऑडियो कंट्रोल्स मिल जाएंगे। हालांकि आपको म्यूजिक सिस्टम प्रोवाइड नहीं किया गया है। तो फीचर्स दोस्तों यहाँ पर आपको दोनों ही गाड़ी में लगभग बराबर ही देखने को मिल जाते हैं। मारुति की Grand VITARA दोस्तों अगर आप खरीदने का सोच रहे हैं तो यहाँ पर आपको फीचर्स थोड़े से ज़्यादा देखने को मिल जाएंगे। उसी के साथ में यहाँ पर आपको Grand VITARA की प्राइस भी थोड़ी सी कम देखने को मिलेगी Honda Elevate के मुकाबले, लेकिन पावर फिगर यहाँ पर आपको होंडा की Elevate में ज़्यादा देखने को मिलते हैं इंजन के, लेकिन मारुति की Grand VITARA में यहाँ पर आपको माइलेज थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिल जाएगा। तो हमने दोस्तों यहाँ पर आपको दोनों ही गाड़ी को कंपेयर करके बता दिया है, आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कौन सी गाड़ी फिट बैठ रही है उसके अकॉर्डिंग दोस्तों आप इन दोनों गाड़ी के बेस मॉडल में से किसी एक गाड़ी का बेस मॉडल चूज कर सकते हैं।